Hello dear, welcome to basics of physics. और आज हम बात करेंगे magnetic field due to a current in solenoid. Okay, तो पहले इस टॉपिक का ओवरव्यू ले लेते हैं, क्या क्या इसमें करेंगे हम लोग। solenoid के बारे में समझेंगे, ठीक है ना। solenoid में जब current फ्लो होती तो उसमें फील्ड पैटर्न जो बना उसको समझेंगे, और फील्ड पैटर्न किसके सिमिलर है उसको समझेंगे, ठीक है। तो हम चलते हैं इसके सबसे पहले क्या होते हैं, solenoid क्या होता है। तो solenoid क्या एक्चुअली ये कॉपर वायर जो होता है ना, उसका एक तरह से क्या है, रैप्ड किया हुआ एक फॉर्म है। मतलब हम लोग क्या करते हैं, एक इंसुलेटेड कॉपर वायर को रैप्ड करते हैं क्लोजली, ठीक है, और एक सिलेंड्रिकल फॉर्म बन जाती है हमारी, जैसे स्प्रिंग नहीं होता है उस तरह की ये क्या होती है, फॉर्म होती है, तो इसको बोलते हैं solenoid, ठीक है ना। अब जब इस solenoid में current फ्लो कराते हैं तो current फ्लो कराने से magnetic field बनता है outside solenoid and inside solenoid, ठीक है ना। और उस फील्ड को हम पता कर सकते हैं बाई राइट हैंड रूल, है ना। ओके ओके, और ये जो पैटर्न है, ये जो पैटर्न है, ये पैटर्न क्या होता है, सिमिलर टू बार मैग्नेट होता है, ठीक है ना। अब डायरेक्शन तो आपने राइट हैंड रूल से पता कर ली कि कहाँ कैसे किस तरह से फ्लो हो रही है, हमारी ये लाइंस हैं वो किस तरह से जो है मूव कर रही हैं, लेकिन जो फील्ड पैटर्न है वो किसके सिमिलर बनता है, बार मैग्नेट के, ठीक है। तो कैसे कैसे क्या हो रहा है उसको डिटेल में देखते हैं। ओके, तो कुछ पॉइंट्स उनको पहले डिस्कस करते हैं। If a coil of many circular turns of insulated copper wire, okay, coil of many circular turns of insulated copper wire, है ना, wrapped closely, okay, in the shape of cylinder is known as solenoid, जैसे हमने डिस्कस किया था स्टार्टिंग में, है ना। Due to current carrying solenoid, जब solenoid में current कैरी हो रही है, मतलब current टर्न, current क्या कर रही है, मूव कर रही है, फ्लो कर रही है, ठीक है ना। The magnetic field pattern obtain as shown in figure, जो magnetic field पैटर्न है वो इस तरह से बन रहा होता है इसका, ठीक है ना। ओके, अभी डिस्कस करेंगे इसके बारे में। है magnetic field pattern shown in the above, shown in figure, the field pattern is similar to field pattern of bar magnet. ये जो फील्ड पैटर्न है इसका, ये जो फील्ड पैटर्न है ये बिल्कुल कैसे होता है, बार मैग्नेट के पैटर्न के सेम जैसा होता है, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट क्या है, as we know that bar magnet has two poles, north and south. Okay, so solenoid also behave like two pole system. One end of solenoid behaves as a magnet north pole while other behaves as south pole. तो जैसे क्या होता है, बार मैग्नेट में दो पोल होते हैं हमारे, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। तो ऐसे क्या होता है, solenoid भी क्या करता है, दो पोल के जैसा बिहेव करता है, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल, यानी मैग्नेटिक पोल दो होते हैं इसमें भी, साउथ पोल और नॉर्थ पोल, ठीक है। Okay, the field line inside the solenoid are parallel straight line, और जो इनसाइड ऑफ solenoid जो फील्ड लाइंस होती हैं वो पैरेलल होती हैं। बार मैग्नेट में भी ऐसे होता है, है ना, कि इंटरनली जो फील्ड लाइंस होती हैं वो पैरेलल होती हैं, तो यहाँ भी क्या होती है, फील्ड लाइंस पैरेलल होती हैं, स्ट्रेट लाइन होती हैं, ठीक है। This indicate that the magnetic field inside solenoid is constant और uniform, same at each point. मतलब क्या हुआ कि जो Magnetic field पैटर्न बन रहा है, Magnetic field पैटर्न बन रहा है इनसाइड द solenoid, वो कैसा है? वो आपका क्या है, कांस्टेंट है या फिर यूनिफॉर्म है। मतलब हर जगह जो Magnetic field की वैल्यू वो सेम है और हर जगह डायरेक्शन क्या सेम है। तो ये जो पैटर्न बन रहा है जो हमने यहाँ पे थ्योरी में डिस्कस किया है एक्चुअली, ठीक है, जब हमने इसमें करंट फ्लो कराई, ठीक है, solenoid में, तो करंट जब फ्लो कर रही है इस तरह से तो क्या हो रहा है, Magnetic field बन रहा है, ठीक है ना। और Magnetic field किस तरह से बन रहा है, जैसा कि बार मैग्नेट बनता है, मतलब एक साइड से क्या हो रहा है, लाइन एंटर कर रही है, एक साइड से क्या हो रही है, निकल रही है, ठीक है ना। एक साइड से क्या हो रही है, एंटर कर रही है, और एक साइड से क्या हो रही है, निकल रही है, तो इस तरह से फील्ड बनता है। अच्छा, इनसाइड जो फील्ड पैटर्न है वो बिल्कुल कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है, लेकिन आउटसाइड जो फील्ड पैटर्न है वो थोड़ा सा वीक होता है और इनसाइड जो फील्ड पैटर्न वो स्ट्रॉन्ग होता है। तो इस चीज़ को हम पता कर सकते हैं बाई राइट हैंड रूल की इसकी डायरेक्शन क्या होगी, किसकी फील्ड की, किधर से कितना फ्लो कर रहा है, ठीक है ना। फील्ड लाइन कैसे हमारी मूव कर रही है, कैसे हमारी टर्न कर रही है, उनकी डायरेक्शन हम पता कर सकते हैं राइट हैंड रूल से। और फील्ड की जो वैल्यू है वो आउटसाइड कम होती है और इनसाइड क्या होती है, ज़्यादा होती है। मतलब कह सकते हैं कि इनसाइड जो है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड है, जबकि आउटसाइड क्या थोड़ी सी वीक फील्ड होती है। ओके ओके पोलैरिटी हम बाद में डिस्कस करेंगे कि पोलैरिटी कैसे पता की हमने, ये नॉर्थ पोल साउथ पोल। लेकिन इसका जो ये स्ट्रक्चर बन रहा है, ये जो पैटर्न बन रहा है, ठीक है ना, फील्ड का, ये बिल्कुल बार मैग्नेट जैसा है। बार मैग्नेट में क्या होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल होते हैं। नॉर्थ से मैग्नेटिक लाइंस निकलती हैं, साउथ में एंटर करती हैं, ठीक है, नॉर्थ से निकल के साउथ में एंटर करती हैं। और अंदर अगर बार मैग्नेट की बात की जाए तो साउथ टू नॉर्थ क्या होती है, फील्ड लाइन चलती है और बिल्कुल क्या होती है, स्ट्रेट लाइन होती है, ठीक है ना। तो सेम कहानी यहाँ पे कि जो फील्ड लाइन है वो यहाँ से निकल रही है इस तरह से और इस वाले पोर्शन में एंटर कर रही है, लेकिन अंदर जो है वो क्या है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है। और अंदर जो फील्ड होगा solenoid का वो क्या होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा एंड यूनिफॉर्म फील्ड होगा। ओके ओके अब बात करते हैं कि इसकी डायरेक्शन कैसे पता करेंगे। देखिए डायरेक्शन पता करने का एक तरीका होता है, ठीक है ना। इस डायरेक्शन पता करने के लिए हम लोग क्लॉक रूल यूज़ करते हैं। क्लॉक रूल क्या होता है, ठीक है ना, इसमें हम क्या करते हैं, solenoid का नॉर्थ पोल पता करते हैं। क्या पता करते हैं, नॉर्थ पोल। कैसे पता करेंगे, ठीक है। देखिए क्या होता है कि हमारा जो राइट हैंड है, ठीक है ना, राइट हैंड का जो थंब है वो दिखाएगा नॉर्थ पोल ऑफ solenoid, और राइट हैंड की जो फिंगर की टर्निंग है वो दिखाएगी डायरेक्शन ऑफ करंट। दोबारा सुनते हैं, ये नॉर्थ पोल का जो डायरेक्शन है वो कौन दिखाएगा, डायरेक्शन ऑफ थंब, और जो कर्लिंग है यानी जो टर्निंग ऑफ फिंगर है नेचुरली वो, वो क्या दिखाएंगे, डायरेक्शन ऑफ करंट। तो अगर हम इस डायग्राम को छोटे वाले डायग्राम को ध्यान से देखें तो करंट हमारी इस तरह से आ रही है, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, इस तरह से आ रही है। देखिए अगर हम solenoid को ध्यान से देखेंगे तो हमको बाहर वाले टर्न दिखाई देंगे, पीछे वाले टर्न दिखाई नहीं देंगे। तो हमने बाहर वाले टर्न में करंट को फ्लो कराया सिर्फ, ठीक है ना। तो अगर हम इस वाले पोर्शन पे हम लोग क्या करें, यहाँ पे अपना क्लॉक रूल यूज़ करें, ठीक है ना। तो देखिए ऊपर से नीचे करंट आ रही है, है ना, ऊपर से नीचे करंट आ रही है। तो ये जो थंब की डायरेक्शन वो क्या दिखा रही है, थंब की डायरेक्शन क्या दिखा रहा है, north pole of the solenoid. तो यहाँ भी देखिए solenoid पर अगर ध्यान से देखें तो करंट ऊपर से नीचे आ रही है, तो ये जो पोर्शन है वो क्या हो जाएगा, नॉर्थ पोल। तो ये हमारा नॉर्थ पोल हो गया, है ना, और ये क्या हो गया, साउथ पोल हो गया। तो इस तरह से हम पोलरिटी निकालते हैं किसकी, solenoid की। ओके, डायरेक्शन ऑफ करंट को अगर रिवर्स करोगे तो Magnetic field तो पैटर्न तो वही रहेगा, लेकिन जो Magnetic field की करंट, Magnetic field की जो लाइन है उनकी डायरेक्शन क्या होगी, रिवर्स हो जाएगी, मतलब ये पोल साउथ हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा। ओके, अब बात करते हैं कि अगर इस solenoid के अंदर एक मैग्नेटिक मटेरियल को रखें, देखिए a strong magnetic field produce inside a solenoid, बिल्कुल सही बात है, can be used to magnetise, किसको मैग्नेटाइज करने के लिए, ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल। अगर एक मैग्नेटिक मटेरियल को हमको मैग्नेटाइज करना है तो हम क्या करते हैं, solenoid यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करेंगे, इनसाइड उसके उस मैग्नेटिक मटेरियल को रखेंगे, ठीक है। कैसे, जैसे मान लो लाइक सॉफ्ट, सॉफ्ट आयरन है, तो सॉफ्ट आयरन एक मैग्नेटिक मटेरियल है, अगर हमको उसको मैग्नेटाइज करना है तो हम क्या करेंगे, सॉफ्ट आयरन का एक पीस क्या करेंगे, solenoid के अंदर रख देंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, if the piece of soft iron placed inside, inside current carrying solenoid, inside है ना बीच में, comma iron formed as temporary magnet, iron जो है वो क्या बनती है, टेम्परेरी मैग्नेट बन जाती है, कॉमा इज कॉल्ड electromagnet. तो जो आयरन है एक्चुअली वो क्या बन जाता है, टेम्परेरी मैग्नेट बन जाता है। मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस solenoid के अंदर एक सॉफ्ट आयरन की कोर रख देता हूँ, रेक्टेंगल पीस रख देता हूँ, ठीक है, ये कोई सा भी पीस जो इसके अंदर रख देता हूँ मैं, तो क्या होगा कि हाई Magnetic field की वजह से वो जो मैग्नेटिक मटेरियल हमने इसके अंदर रखा है वो क्या होगा, मैग्नेटाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मैग्नेटाइज हो जाएगा, ठीक है ना। और जब तक करंट फ्लो होती रहेगी तब तक वो क्या रहेगा, मैग्नेटाइज रहेगा, लेकिन जैसे ही हम करंट फ्लो कराना बंद करेंगे वो क्या होगा, डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। मतलब वो हम कह सकते हैं कि टेम्परेरी मैग्नेट बन रहा है, ठीक है ना, सॉफ्ट आयरन। ओके, तो ये क्या होता है, जब करंट फ्लो होती है तो मैग्नेटाइज हो जाता है, जब करंट फ्लो होना बंद होती है तो क्या होता है, डीमैग्नेटाइज हो जाता है। मतलब एक टेम्परेरी मैग्नेट का रोल प्ले करता है कौन, सॉफ्ट आयरन। अब सवाल ये उठता है कि सॉफ्ट आयरन या कुछ और यूज़ कर लें, स्टील यूज़ कर लें, तो स्टील में, अ, प्रॉब्लम ये आती है कि अगर हम स्टील यूज़ भी कर लें तो मैग्नेटाइज होने के बाद जब हम करंट फ्लो कराना बंद कर देंगे solenoid में, तो स्टील क्या होता है, कम्प्लीटली डीमैग्नेटाइज नहीं होता है, ठीक है ना। तो वहाँ पर क्या होता है, वो परमानेंट मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। ओके, लेकिन हमको टेम्प्रेरी मैग्नेट चाहिए तो हम क्या करते हैं, सॉफ्ट आयरन को यूज़ करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से solenoid के बारे में हमने डिस्कस किया, उसका फील्ड पैटर्न जो है कैसे बार मैग्नेट की तरह बिहेव करता है उसका हमने डिस्कस किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात इसकी पोलरिटी का पता करना, वो हमने क्लॉक रूल से पता किया, ठीक है ना। एंड then इस solenoid के अंदर हम एक, अ, मैग्नेटिक मटेरियल को रखते हैं जैसे सॉफ्ट आयरन, और वो क्या होता है, परमानेंट सॉरी टेम्परेरी मैग्नेट क्या होता है, बन जाता है। मतलब जब तक करंट फ्लो होगी solenoid में तब तक क्या होगा, मैग्नेट की तरह काम करेगा। आफ्टर that जैसे ही करंट हम फ्लो कराना बंद करेंगे वो क्या हो जाएगा, नॉर्मल मैग्नेटिक मटेरियल बन जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की, ठीक है। I hope आपको समझ आई होंगी चीज़ें, है ना। एंड, uh, एनी डाउट है, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, हम उसको नेक्स्ट वीडियो में जो है कोशिश करेंगे इस तरह की प्रॉब्लम ना हो। And thanks for watching.